स्टार डेल्टा स्टाटर का पावर वायरिंग करना बहुत ही आसान होता है यहाँ पर मैंने एक MCB लगाया हुआ है तीन कॉंटेक्टर लगा हुआ है तीन कॉंटेक्टर में एक कॉंटेक्टर में रिले लगा हुआ है यह main contactor है यह delta contactor है और यह star contactor है यहाँ पर इस अंचिभी के output से R face निकाल कर मैंने यहाँ पर इस main contactor के L1 में और delta contactor के L1 में लगा दिया है सेम इसी तरह से मैंने yellow face को निकाल कर इस main contactor के L2 में और delta contactor के L2 में लगा दिया है सेम इसी तरह से मैंने blue face को निकाल कर main contactor के L3 में और delta contactor के L3 में लगा दिया है यहाँ पर मैंने main contactor से output 3 wire निकाल दिया है और यहाँ पर इस delta contactor से मैंने 3 wire बाहर निकाला है और यहाँ इस delta contactor के T1 से 1 wire को निकाल कर मैंने star contactor के T1 में लगा दिया है सेमे इसी तरह से मैंने T2 से वायर निकालकर T2 में लगा दिया है और T3 से वायर निकालकर मैंने star के T3 में लगा दिया है अभी ये delta contractor के 3 वायर star contractor के 3 वायर ये motor में जाकर connect हो जाएंगे